आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमें क्वेश्चन दिया हुआ है, रक्त का तरल भाग प्लाज्मा आयतन के हिसाब से पूरे रक्त का करीब कितना प्रतिशत है? तो दोस्तों विकल्प हमें दिए हैं, पहला विकल्प दिया है 25 प्रतिशत, दूसरा है 35 प्रतिशत, तीसरा है 60 प्रतिशत और चौथा है पचहत्तर प्रतिशत। तो दोस्तों रक्त के संगठन की यदि हम बात करें, रक्त के संगठन की यदि बात करें तो रक्त तीन पदार्थों से मिलकर बना होता है, लाल रक्त कणिका यानी कि आरबीसी, श्वेत रक्त कणिका यानी कि डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स, और होता है दोस्तों प्लेटलेट्स के साथ यानी कि रक्त के साथ प्लाज्मा। अब ये इतनी चीज़ें रक्त में होती है, तो ये तीन चीज़ें तो मिलकर बनी होती है रक्त के 40 प्रतिशत भाग की, यानी कि ये तीनों मिलाकर कितना बनाते हैं रक्त का 40 प्रतिशत। और प्लाज्मा जो होता है ये रक्त का 60 प्रतिशत भाग बनाता है, जिससे कि हमारा 100 प्रतिशत रक्त का निर्माण होता है। तो दोस्तों आइए देख लेते हैं विकल्पों को। विकल्प में हमें पहला दिया है 25, तो 25 हमारा सही उत्तर नहीं है। दूसरा है 35, यह उत्तर भी हमारा सही सिद्ध नहीं होता है। तीसरा है 60, तो यह उत्तर हमारा सही सिद्ध होता है, क्योंकि यहाँ पर अभी हमने यहाँ पर देखा कि प्लाज्मा जो है वह 60 प्रतिशत की मात्रा में पाया जाता है। अगला है 75, तो यह उत्तर भी हमारा सही सिद्ध नहीं होता है। तो दोस्तों इस प्रकार से जो हमारा सही उत्तर सिद्ध होता है वह है विकल्प सी 60 प्रतिशत। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।